हेलो दोस्तों, वेलकम टू STUDYUNIVERSE। दोस्तों आज हम इस वीडियो में मध्यप्रदेश का एशिया में कैसे पहला स्थान है इसके बारे में बात करेंगे। तो दोस्तों ये वीडियो बहुत गौर से देखें, आपकी नॉलेज के लिए बहुत ज़रूरी है। दोस्तों इसमें मध्यप्रदेश के अलावा वर्ल्ड का और इंडिया का जीके भी शामिल किया गया है और इसमें कुछ फिजिक्स और केमिस्ट्री के क्वेश्चन भी ऐड किए गए हैं। तो दोस्तों इस वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर, लाइक और सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को। चलते हैं क्वेश्चन नंबर फर्स्ट, एशिया का पहला जनजातीय विश्वविद्यालय कहाँ स्थापित किया गया? तो इसका सही ऑप्शन है अमरकंटक अनूपपुर जिले में, और इसे इंदिरा गांधी राष्ट्रीय जनजातीय विश्वविद्यालय के नाम से जाना जाता है। क्वेश्चन नंबर सेकंड, एशिया का प्रथम और विश्व का तीसरा लेजर अनुसंधान केंद्र कहाँ स्थित है? तो इसका सही ऑप्शन है indore. indore में एशिया का प्रथम लेजर अनुसंधान केंद्र स्थापित किया गया है। दोस्तों अब बात आई है indore की, तो कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट आपको indore के बारे में बता दें। मिनी मुंबई के नाम से indore को जाना जाता है। होलकर नगरी के नाम से भी indore को जाना जाता है। आई I am 2003 में और आई I T 2008 में indore में स्थापित की गई। देवी अहिल्याबाई विश्वविद्यालय एमपी की सबसे बड़ी विश्वविद्यालय है। मध्यप्रदेश वित्त निगम मुख्यालय भी indore में ही है। रालामंडल वन्यजीव अभ्यारण्य indore में ही स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन, एशिया का सबसे बड़ा मिट्टी का बांध किस जिले में स्थित है और इसका नाम क्या है? तो इसका सही ऑप्शन है संजय सरोवर बांध, और यह है सिवनी जिले में स्थित है और इसे भीम बांध के नाम से भी जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, एशिया की सबसे बड़ी जिला अदालत इमारत कहाँ स्थित है? तो इसका सही ऑप्शन है bhopal. bhopal में एशिया की सबसे बड़ी अदालत इमारत स्थित है। दोस्तों अब बात आई है bhopal की, तो कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट आपको bhopal के बारे में बता दें। झीलों का शहर के नाम से bhopal को जाना जाता है। भारत भवन 1982 में स्थापित किया गया था। एमपी का सर्वाधिक जनसंख्या घनत्व bhopal में है। ताजुल मस्जिद सबसे बड़ी मस्जिद देश की, यह भी bhopal में ही स्थित है। वन विहार नेशनल पार्क विश्व का सबसे बड़ा सौर ऊर्जा संयंत्र भी bhopal में ही स्थित है। प्रदेश का पहला एनर्जी पार्क bhopal में बनाया गया है। तो दोस्तों इतना आपको bhopal के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, एशिया का सबसे बड़ा सोयाबीन संयंत्र केंद्र कहाँ है? तो इसका सही ऑप्शन है उज्जैन। उज्जैन में एशिया का सबसे बड़ा सोयाबीन संयंत्र केंद्र स्थापित किया गया है। दोस्तों अब बात आई है उज्जैन की, तो कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट आपको उज्जैन के बारे में बता दें। शिप्रा नदी के तट पर स्थित है उज्जैन। भरथरी गुफाएं उज्जैन में ही हैं। मंगलनाथ, गणमलिका मंदिर, चिंतामणि मंदिर, ये उज्जैन में ही है। मालवा उत्सव भी उज्जैन में मनाया जाता है और शून्य का पहली बार उपयोग उज्जैन में किया गया था। तो दोस्तों इतना आपको उज्जैन के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, एशिया की सबसे बड़ी भूमिगत मैंगनीज खदान कहाँ स्थित है? तो इसका सही ऑप्शन है बालाघाट। बालाघाट के भरवेली में यह मैंगनीज खदान स्थित है। दोस्तों अब बात आई है बालाघाट की, तो कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट आपको बालाघाट के बारे में बता दें। जबलपुर संभाग का एक जिला है बालाघाट। शिकारियों का स्वर्ग के नाम से जाना जाता है बालाघाट को। लौंजी का किला और कान्हा नेशनल पार्क बालाघाट में ही स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन, एशिया का प्रथम शारीरिक परीक्षण महाविद्यालय कहाँ स्थित है? तो इसका सही ऑप्शन है gwalior. gwalior में एशिया का सबसे बड़ा और प्रथम शारीरिक परीक्षण केंद्र, जिसे रानी लक्ष्मीबाई के नाम से जाना जाता है, gwalior में स्थित है। दोस्तों अब बात आई है gwalior की, तो कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट आपको gwalior के बारे में बता दें। gwalior किले को जिब्राल्टर ऑफ इंडिया कहा जाता है। भारत का दूसरा सूर्य मंदिर मुरार gwalior में ही स्थित है। तानसेन समाधि, सास बहू मंदिर, गुजरी महल, मोती महल, मान मंदिर, ये सभी gwalior में ही स्थित हैं। राजा मानसिंह तोमर संगीत विश्वविद्यालय gwalior में ही स्थित है। गैस आधारित पहला विद्युत गृह प्रदेश का यह gwalior में स्थापित किया गया। घाटी गांव में सोनचिड़िया संरक्षण अभ्यारण्य स्थित है। एशिया का सबसे बड़ा पनीर निर्माण संयंत्र कहाँ स्थित है? तो इसका सही ऑप्शन है खजुराहो। खजुराहो में एशिया का सबसे बड़ा पनीर निर्माण संयंत्र स्थापित किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, एशिया की सबसे बड़ी कोयला खदान कहाँ है? तो इसका सही ऑप्शन है सोहागपुर शहडोल। नेक्स्ट क्वेश्चन, विश्व का एकमात्र स्थान जहां सूर्य 90 डिग्री पर लंबवत होता है, तो इसका सही ऑप्शन है उज्जैन। उज्जैन में 21 जून को सूर्य 90 डिग्री पर लंबवत होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, विश्व में वरिष्ठ नागरिक पुनर्वास नीति किसने अपनाई? तो इसका सही ऑप्शन है MadhyaPradesh. MadhyaPradesh राज्य ने विश्व में सबसे पहले वरिष्ठ नागरिक पुनर्वास नीति अपनाई है। नेक्स्ट क्वेश्चन, विश्व का पहला राज्य जिसमें वरिष्ठ नागरिक आयोग की गठन किया गया, तो यह है MadhyaPradesh. MadhyaPradesh में पहली बार वरिष्ठ नागरिक आयोग का गठन किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन, विश्व में वरिष्ठ नागरिकों को तीर्थ यात्रा योजना किस प्रदेश ने बनाई है? तो इसका सही ऑप्शन है MadhyaPradesh. MadhyaPradesh में पहली बार वरिष्ठ नागरिकों को तीर्थ यात्रा पर भेजने का एक योजना बनाई गई। नेक्स्ट क्वेश्चन, विश्व में सबसे पहले शून्य का उपयोग कहाँ किया गया था? तो इसका सही ऑप्शन है उज्जैन। उज्जैन में शून्य का पहली बार उपयोग किया गया था, जिसे ब्रह्मगुप्त ने किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, विश्व की पहली भीली भाषी फिल्म कौन सी है? तो इसका सही ऑप्शन है फैसला, जिसे झाबुआ में शूट किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, विश्व का पहला गौ अभ्यारण्य कहाँ स्थित है? तो इसका सही ऑप्शन है MadhyaPradesh. MadhyaPradesh में विश्व का पहला गौ अभ्यारण्य बनाया गया।
नेक्स्ट क्वेश्चन, विश्व का पहला जनजातीय सामुदायिक रेडियो केंद्र कहाँ स्थापित किया गया? तो इसका सही ऑप्शन है अलीराजपुर। अलीराजपुर के भावरा गांव, जिसे चंद्रशेखर आजाद नगर के नाम से अब जाना जाता है, यहाँ पर सामुदायिक रेडियो केंद्र का स्थापना की गई। नेक्स्ट क्वेश्चन, विश्व का दूसरा ऑस्ट्रेलिया के बाद अन आदिवासी शोध के संचार केंद्र कहाँ है? तो इसका सही ऑप्शन है झाबुआ। झाबुआ में विश्व का दूसरा आदिवासी शोध संचार केंद्र है। नेक्स्ट क्वेश्चन, वाहनों की ऊंचाई को किस उपकरण से मापा जाता है? तो इसका सही ऑप्शन है अल्टीमीटर। नेक्स्ट क्वेश्चन, हवा का दाव, वेग और दिशा किस उपकरण से माप सकते हैं? तो इसका सही ऑप्शन है एनीमोमीटर। नेक्स्ट क्वेश्चन, हड़प्पा नाम किसने दिया है? तो इसका सही ऑप्शन है John Marshall. Next question, web आधारित ईमेल हॉटमेल की खोज किसने की थी? तो इसका सही ऑप्शन है सबीर भाटिया। सबीर भाटिया ने वेब आधारित ईमेल हॉटमेल की खोज की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, राष्ट्रीय जल संसाधन परिषद के अध्यक्ष कौन है? तो इसका सही ऑप्शन है प्रधानमंत्री जी। प्रधानमंत्री जी राष्ट्रीय जल संसाधन परिषद के अध्यक्ष होते हैं और केंद्रीय जल संसाधन मंत्री उपाध्यक्ष होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, सूर्यास्त पॉइंट बमनी दादर के रूप में जाना जाता है किस राष्ट्रीय पार्क का प्रमुख आकर्षण केंद्र है? तो इसका सही ऑप्शन है कान्हा राष्ट्रीय उद्यान। नेक्स्ट क्वेश्चन, हिंगलराजगढ़ MadhyaPradesh के किस जिले में स्थित है? तो इसका सही ऑप्शन है मंदसौर। मंदसौर में हिंगलराज किला स्थित है। अमरकंटक को किस नाम से जाना जाता है? तो इसका सही ऑप्शन है तीर्थराज। तीर्थराज के नाम से अमरकंटक को जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय रिजर्व बैंक क्या है? तो यह एक केंद्रीय अधिकोष है। नेक्स्ट क्वेश्चन, राज्यसभा राज्यसभा का सदस्य बनने के लिए न्यूनतम आयु क्या है? तो इसका सही ऑप्शन है तीस वर्ष। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत के किस राज्य में सबसे ज़्यादा लंबे समय तक राष्ट्रपति शासन लगाया गया है? तो इसका सही ऑप्शन है जम्मू कश्मीर। जम्मू कश्मीर में सबसे ज़्यादा समय तक राष्ट्रपति शासन लगा है। दोस्तों अब बात आई है जम्मू कश्मीर की, तो आपको इसके बारे में बता दें, भारतवर्ष में 26 अक्टूबर 1947 को जम्मू कश्मीर शामिल किया गया था। राजधानी है श्रीनगर जो विंटर में रहती है और जम्मू जो समर में रहती है। जम्मू कश्मीर के गवर्नर हैं सत्यपाल मलिक। नेक्स्ट क्वेश्चन, चंबल कहाँ से शुरू होता है? तो इसका सही ऑप्शन है जानापाव पहाड़ियों से। चंबल जानापाव पहाड़ियों से शुरू होता है। तो दोस्तों ये था हमारा आज का वीडियो। नेक्स्ट वीडियो में हम आपको बताएंगे कि MadhyaPradesh का भारत में पहला स्थान कैसे है। तो आप इन वीडियोस को बहुत ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, वीडियोस को लाइक कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। हम नेक्स्ट वीडियो में आपके साथ फिर हाजिर होंगे। तब तक के लिए नमस्कार, हैव अ नाइस डे।